नमस्ते, हरे कृष्णा, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे और एक ब्लेसिंग के साथ हम इस रीडिंग को स्टार्ट करेंगे। इस समय आपके PERSON की करंट एनर्जी को मैं बताऊंगी, गाइडेंस दे के मैं आप सबकी हेल्प करना चाहती हूँ। रीडिंग पे बने रहिएगा। क्लैरिटी के साथ इस रीडिंग को शुरू करते हैं। कुछ और मत सोचिएगा, बस इनका और अपने PERSON का रिश्ता, उनका नाम, ठीक है, और आपका नाम, आपका उनसे रिश्ता सोचते रहिए। इमेजिन कीजिए जब आपका पहली बार उनसे मिलना हुआ था। इमेजिन कीजिए उस क्लैरिटी को कि आपको कैसा लगा था जब आपको इनके बारे में कुछ नहीं पता था। कोई गिल्ट, कोई भी हार्ट ब्रेक आप अभी नहीं सोचेंगे, बस आप दोनों एक दूसरे की एनर्जीज को लेके सोचते रहिए। कैसा फील हो रहा है इस समय आपको? आपकी धड़कनें बढ़ रही हैं, चीज़ें आपको बहुत अच्छी लग रही होंगी, मेमोरीज बहुत ज़्यादा स्वीट हैं। This person is literally very sweet with everyone जिनके बारे में आप सोच रहे हो। कोई मान भी नहीं सकता कि आपका ब्रेकअप इसलिए हुआ है क्योंकि आपके PERSON ने आपसे बात करनी छोड़ दी है। दूसरों की नज़र में ये इंसान बिल्कुल परफेक्ट है, बिल्कुल नाइन टू फाइव है। कोशिश करने पर भी आप इनकी, इनके अंदर कोई कमी या गलती निकालना बहुत मुश्किल है। इतनी अच्छी इमेज है इनकी सबके सामने। किसी ऐसे फील्ड में है जहाँ ये फॉरेन सर्विस या फिर पासपोर्ट या फिर टूरिस्ट वीज़ा, कुछ ना कुछ मतलब टूरिस्ट से रिलेटेड या आधार, इस टाइप की कोई गवर्नमेंट सर्विस से जुड़े हुए हैं ये PERSON हो सकता है। मतलब लोगों को उनकी पहचान दिलाने में ये हेल्प करते हैं। मतलब ऐसा लग रहा है कोई सोशल सर्विस में है ये इंसान, ठीक है। लॉ में भी हो सकते हैं, बीबीए बिजनेस में भी हो सकते हैं। मुझे ऐसा लगता है ना, ये जो PERSON है इनकी लाइफ में पहले से कभी कुछ प्लान्ड तरीके से नहीं हुआ है। पहले से अगर इनकी कोई प्लानिंग नहीं रही है ना, तो भी तो भी इन्होंने ना लास्ट मोमेंट पे जाके सब कुछ संभाल लिया है। ये मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि आपसे ना अलग दिखाई दे रही है चीज़ें, काफ़ी अलग। जहाँ आप हर चीज़ मतलब एक साल बाद भी आपको किस परीक्षा में बैठना है, किस मतलब कहीं जाना है तो अपने कपड़े तय करना, मतलब सब कुछ आपका पहले से A to Z tip top तैयार देख रही हूँ, एक प्लानिंग, एक शेड्यूल के साथ। बट ये पर्सन लास्ट मोमेंट पे भी सब कुछ संभाल लेते हैं, ऐसा लगता है। ठीक है, ऐसा लगता है कि लास्ट मोमेंट पे भी इनकी जो एनर्जीज़ है वो काम करती है, मतलब कोई भी चीज़ ये ख़राब नहीं होने देते, सब कुछ ये संभाल लेते हैं। लेकिन ना जो दिखता है वो होता नहीं है। ये पर्सन कभी भी आपके सामने, जैसे कहते हैं ए टू जेड जिसे कहते हैं ना, खुला और ऐसा लगता है कि सब कुछ पता होना। अगर आपको यूँ लगता है कि आपके PERSON को सब कुछ पता है या आपको इस PERSON से रिलेटेड सब कुछ पता है, तो ये आपकी गलतफहमी है, क्योंकि आपके PERSON की काफ़ी सारी लेयर्स हैं, आपके PERSON की काफ़ी सारी हिडन इमोशंस मैं यहाँ पे देख रही हूँ। छुपाने में इस PERSON का कोई जवाब नहीं, चाहे थर्ड पार्टी को बोला नहीं है इन्होंने कभी भी थर्ड पार्टी के बारे में। पकड़े जाने के बाद भी ये इंसान काफ़ी हद तक झूठ बोलकर निकल सकता है, काफ़ी हद तक एक्सपर्ट है ये इंसान। ठीक है, आपकी एनर्जी मुझे ऐसी दिखाई दे रही है कि कोई भी चीज़ है आप खुल के इनसे बात कर लोगे, बोल दोगे, तुरंत आके आपके मन में कोई बात रहेगी नहीं। कुछ भी चीज़ है अगर आपको लगेगा कोई चीज़ डाउट होगा तो आप उनको अचानक बोल दोगे, है ना। बट ये PERSON आपको सिर्फ उतना ही बताते हैं जितना आपको जानना चाहिए, जितना ज़रूरत है। अपने आसपास की चारों तरफ, चाहे वो फैमिली से जुड़ी हुई बात हो, ये सब कुछ नहीं बताते। तो एक तरीके से मुखौटा पहन के ये PERSON बैठे हुए हैं। आपको ऐसा लगा है कि इनके बारे में कुछ तो है जो ये नहीं बताते, कुछ तो है ये नहीं बताते। इसीलिए गाइज मुझे लगता है कि आपको डिटेक्टिव बनना पड़ा। आप इनका सोशल मीडिया खंगालते रहते हो, ऐसा लगता है। जो आप हो भी नहीं ना, मजबूरी में ऐसे आपको बनते हुए देख रही हूँ। आपको कोई शौक नहीं है किसी की सोशल मीडिया पे जाके, जब लेकिन आपको इस PERSON से क्लैरिटी नहीं मिली, जब मिक्स्ड रिएक्शन मिला, जब मिक्स्ड फीलिंग मिली, तब आपको ऐसा करना ही पड़ा।
हालात की मजबूरी में आके आपने इस पर्सन को स्टॉक करना शुरू किया है। तो भी ऐसा लगता है कि ना ये 24 घंटे मुझे लगता है कि अलग-अलग ऑप्शंस को देखते रहते हैं। कभी भी इस इंसान को मैं एक चीज़ से संतुष्ट होते हुए नहीं देख रही। मतलब इनके पास दुनिया जहान की खुशी है, चाँद तारे हैं, इतना प्यार करने वाला पार्टनर इनको मिला है, तो भी इनको ऐसा लगता है ना जैसे कहते नहीं है कच्ची कलियों के पीछे ये पर्सन पड़ा हुआ है। मतलब इनको बहुत अच्छा लगता है कि लोग इनको चाहें, इनकी तारीफ़ करें, लोग इनको अप्रिशिएट करें, चाहे इनसे वो कम उम्र के हों, चाहे उनसे, मतलब ये इंसान हमेशा पॉपुलैरिटी चाहता है, हमेशा पॉपुलैरिटी चाहता है। बातों में ही इतनी मिठास है कि सामना वाला आकर्षित हो जाए, सामने वाला पूछने पे मजबूर होगा या उनके ख्यालों में ये पर्सन जिंदा रहना चाहते हैं। ठीक है, जानबूझ के ये पर्सन हो सकता है। एक पैटर्न बनता हुआ दिखाई दे रहा है यहाँ पे, ऐसा पैटर्न है जहाँ मतलब इनके झूठ के तले आप बिल्कुल बोझ आप पे इतना ज़्यादा आ गया है। मतलब आपको लगता है कि किस किस चीज़ का आप खुलासा करोगे, किस किस चीज़ को आप देखोगे। मुझे लगता है कि आपने किसी अपने की मदद से, दोस्त के सहारे से भी ये करने की कोशिश की है, इस पर्सन को ट्रैप में लेने की कोशिश की है, तो भी कहीं ना कहीं जो आप सोच रहे हो वो सच्चाई सामने आई है। ऐसा लग रहा है कि सालों से आपने इस पर्सन की चीज़ों को टॉलरेट किया है, लेकिन यहाँ पे गंगा उल्टी बह रही है। ठीक है, जो चीज़ आपको एक्सपोज करनी थी, आपके पर्सन खुद आपसे ब्रेकअप करके, सेपरेशन करके चले गए हैं। सबसे बड़ी दुख की बात यह है कि इन्होंने आपके सामने कोई ऑप्शन ही नहीं रखा है आपसे कनेक्ट करने का। इस पर्सन ने आपको ब्लॉक कर दिया है गाइस। ऐसा लग रहा है कि इन्होंने खुद से ही आपको ब्लॉक कर दिया है ताकि आप कुछ ना बोल पाओ, आपकी बात इस पर्सन तक ना पहुंच पाए, ताकि आप जो बोलना चाहते हो, चाहे गुस्सा निकालना चाहते हो या किसी और को बोलकर इन तक पहुंचना चाहते हो, लेकिन इन्होंने खुद से ही अपना रास्ता बंद कर दिया है। आपको ये अपने पास नहीं आने दे रहे हैं, आपको इग्नोर कर रहे हैं। ये कतरा रहा है गाइस, क्योंकि कतरा रही हैं, रहे हैं, दोनों के लिए टाइमलेस रीडिंग है। बारह राशियाँ यहाँ पे मौजूद है। सबसे ज़्यादा यहाँ पे नंबर एट दिखाई दे रहा है, एट दिखाई दे रहा है और नंबर सिक्स दिखाई दे रहा है। ठीक है, हो सकता है कि इसी तारीख को आपका ब्रेकअप हुआ हो, लेकिन या ये भी हो सकता है इतने सालों से आप सेपरेशन में हो और उस सेपरेशन के बाद आप किसी के भी करीब नहीं जा पाए हो।
आपको डर लगता है, हमेशा डर लगता है अपने फ्यूचर को लेके, स्पेशली लव लाइफ में आपको हमेशा से डर रहा है। अब अगर आप ध्यान से देखोगे ना, आप इनके प्यार में इतने अंधे रहे हो कि आपके पर्सन आपके साथ चाल चलते गए और आपने कहीं ना कहीं गलती आपकी भी है कि आपने इग्नोर किया है। मुझे लगता है कि उनका फ़ोन ना खजाना है इन सब चीज़ों का। असली राज इस इंसान के मोबाइल में ही छुपा है। इनका काला चिट्ठा बहुत जल्दी सामने आ जाएगा अगर आप वो रीडिंग देख लोगे जो मैंने आज कमेंट सेक्शन में दिया है। इस रीडिंग के बाद मिस मत करना, मेरी हाथ जोड़ के विनती है, मिस मत करना, वरना बहुत कुछ आप छोड़ दोगे, बहुत कुछ छूट जाएगा। इस रीडिंग को देख के ज़रूर जाना, बिल्कुल मतलब कहते नहीं है आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। देखना ज़रूर अगर आप इस पर्सन की सच्चाई को जानना चाहते हो तो। ऐसा यहाँ पे लग रहा है कि जितना ज़्यादा इनको डर लग रहा है ना आपसे, ऐसा नहीं है ये पर्सन डरा हुआ है आपसे। साफ बात तो ये है, ये पर्सन डरा हुआ है आपसे। इनको लगा कि प्यार के नाम पे आपकी आंखों में ये झूल धो धूल झोंक देंगे, मैं कह रही हूँ झूल झोंक देंगे, वाह <laughs> आंखों में ये धूल झोंक देंगे, पर पर ऐसा लग रहा है कि ये अपने करतूतों में नाकामयाब हो गए हैं। इनको नहीं पता था कि कोई इनको इस तरीके से पकड़ लेने वाला है। इनको नहीं पता था इनकी जो बातें हैं वो इस तरीके से सामने आ जाएंगी। ठीक है, आगे की ओर क्या होने वाला है आपके कनेक्शन में, इस रिश्ते में ये पर्सन क्या सोच रहे हैं, पहले तो ये देखते हैं क्या सोच रहे हैं आपके पर्सन इस रिश्ते में क्या आने वाला है। एंजल्स हमें गाइडेंस दीजिए। Unlikely, let go, meditation brings answers. देखो तीन कार्ड तो ऐसे आ गए हैं जो बहुत श्योरिटी से आपके लिए यहाँ पे आए हैं। देखो कुछ बहुत अनएक्सपेक्टेड चीज़ें होने वाली है, आपका सबसे बड़ा डर साबित होने वाला है। ऐसा लग रहा है कि अच्छा इसके साथ एक कार्ड और भी है, take action. Oh my god, देखो ऐसा लग रहा है कि बहुत अनएक्सपेक्टेड चीज़ होने वाली है। जहाँ आप सोच रहे हो ना कि ये पर्सन कभी नहीं बदलने वाला, जहाँ आपको ये लग रहा है कि जब तक आप खुद से कोई एक्शन नहीं लोगे, इनका पर्दाफाश नहीं करोगे, तब ये पर्सन आपको झूठ बोलता रहेगा। लेकिन अगर आप ध्यान से देखोगे, इनका एक्शन आपको चौंका देने वाला है।
आज तक मैंने इस पर्सन को ऐसा फैसला लेते हुए कभी नहीं देखा कि ये खुद से आने की कोशिश कर रहा है आपकी लाइफ में। जी हाँ, किसी ना किसी बहाने से इस पर्सन का मन है कि आपसे आकर ये पर्सन माफ़ी मांग ले। ओ my God, किसी ना किसी किसी तरीके से आपके पर्सन की ये इच्छा है कि आपसे आके अपने दिल की बातों को बोल दे, ये बोझ से अपने आप को हल्का कर दे। आपके पर्सन की दिल से इच्छा ये दिखाई दे रही है कि अपने इस रिश्ते को बचा लें। दिल से मैं इनको ये सोचते हुए दिख रहे देख रही हूँ कि कहीं ना कहीं जो इनसे गलती हुई है उसको ये ठीक करना चाह रहे हैं। कहीं ना कहीं ये अपने प्यार के पास वापस लौटना चाह रहे हैं। कहीं ना कहीं जो इन्होंने फेरी टेल देखी थी आपके साथ, ऐसा लग रहा है कि उस नर्क से जहाँ पे सिर्फ दुख ही दुख है, जहाँ पे सिर्फ लस्ट ही लस्ट है, क्योंकि यहाँ पे दिखाई दे रहा है अनलाइकली बहुत लस्टी एनर्जी में ये पर्सन चले गए थे, जहाँ मज़ा तो बहुत आ रहा था, लेकिन कहते हैं ना बुरी लत बहुत दिनों तक आपका अच्छा नहीं कर सकती। वो चीज़ इस पर्सन को रियलाइज़ होती हुई दिख रही है। और सतरंगी यहाँ पे एक्शन, इनका एक्शन प्लस सारे खुलासे आपके पास आ रहे हैं। इनकी ज़िंदगी से जुड़ी हुई एक एक चीज़ आपको पता चलने वाली है। अब आप ध्यान से तैयार हो जाओ, तैयार हो जाओ इस पर्सन का कच्चा चिट्ठा खोलने के लिए। ऐसा लग रहा है कि इतनी चीज़ें आपको पता चलने वाली है कि हो सकता है कि आप सुनकर रो दो, हो सकता है कि आप सुन के हैरान हो जाओ कि कैसे इस पर्सन ने आपके पीठ पीछे इतने गुल खिलाए हैं, लेकिन पता है ये पर्सन क्यों वापस आने वाला है। देखो तीसरा कार्ड कैसा आया है, तीसरा कार्ड आया है लेट गो। आपको मैं देख रही हूँ कोई ना कोई एक ऐसा स्पेशल इंसान होता है ना आपकी लाइफ में कि आपने हर चीज़, अपनी हर चीज़ इनके नाम कर दी है। यानी कि मैं आपको देख रही हूँ कि आपकी लाइफ में ना हर चीज़ पत्थर की लकीर है, लेकिन जहाँ बात इस पर्सन की आ जाती है ना, आप इतने ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते हो ना कि जिसे कहते हैं ना कोई इंसान हमें इतना चाहता होता है कि उसके साथ खून माफ़ है, तो उसी तरीके से इस पर्सन की हर गलती को माफ़ करते हुए आप दिखाई दे रहे हो, लेट गो वाली एनर्जी में दिखाई दे रहे हो, लेट गो वाली एनर्जी में दिखाई दे रहे हो। ऐसा लग रहा है कि ये सब सुनते ही, इस पर्सन का बदलाव देखते ही बदलाव आ रहा है आपकी तरफ। सीरियसली यही एनर्जी है इस समय इस पर्सन की कि ये बदलाव चाहते हैं, अपने अंदर ही बदलाव चाहते हैं। बदलाव तो बिल्कुल आ रहा है, लेकिन आप ये सब देख के आपसे ज़्यादा कोई खुशनसीब मुझे नहीं दिखाई दे रहा है। बहुत खुश लग रहे हो आप, खुश होने भी वाले हो, क्योंकि आने वाले, अगर मैं आपको बताऊं, आने वाले 12 से 24 घंटों में मेडिटेशन ब्रिंग्स आंसर। ऐसा लग रहा है कि आपको लगा ही था, आपको अंदाज़ा था कि ये पर्सन लौट कर ज़रूर आने वाले हैं। आपको लगा ही था कि ये आपका प्यार ज़रूर समझेंगे, ये आपका प्यार ज़रूर जानेंगे और इनको एक दिन सबक ज़रूर होगा, इनको कदर ज़रूर आएगी आपकी। इनको ज़रूर से लगेगा कि आपका दिल दुखा के इन्होंने बहुत बड़ी गलती की है, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि आपकी जो इमोशनल एनर्जी है ना, आपका दिल बहुत ही ज़्यादा नाजुक है, डेलिकेट है। प्लस आप नहीं चाहते कि आपका प्यार यूँ ही गंवारा चला जाए, आप नहीं चाहते कि ये पर्सन यूँ ही आपको छोड़कर भूल जाए और आप उनकी याद में इस तरीके से तड़पते रहो, ठीक है। आप आज तक किसी को देख भी नहीं पाए हो उस नज़र से इस पर्सन के जाने के बाद। ऐसा लग रहा है कि कितने सालों से सिंगल हो, ऐसा लग रहा है कि लोग बोल रहे हैं, ऑप्शंस है, ऑफ़र आ रहे हैं, पर दिल है कि मानता नहीं। Love, oh my God, garden, soulmates, oh my God. अब देखो इससे अच्छा कार्ड कहाँ ही आपको मिलेगा जहाँ पे एनर्जी आ गई लव। सारे के सारे चक्रास, सारे के सारे प्लैनेट्स आपके इतने ज़्यादा अलाइंड नज़र आ रहे हैं। इस बार ना बहुत ही डीप रोमांस इस पर्सन की तरफ से एक्सपीरियंस करोगे, चाहे वो पैचअप करने के लिए हो, चाहे वो कुछ भी हो। इनके जो अलग-अलग शेड्स हैं ना, अलग-अलग लेयर्स, इससे पहले इन्होंने हमेशा बस अच्छा दिखाना चाहा है। ये पर्सन आपको अपनी इनसिक्योरिटी के बारे में बहुत बताने वाले हैं कि किस वजह से ये भटके, किस वजह से इन्होंने ये सब किया, क्या है इनकी इनसिक्योरिटी और इस समय इनका कैसे सिर में दर्द हो रखा है, ये सोच सोच के कि अपने प्यार के पास ये कैसे जाएं। प्यार में जो सुकून है, प्यार में जो एक वो है ना, एक सिक्योरिटी है, वो टेम्प्रेरी रिश्तों में नहीं है। ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन आपसे बोल रहे हैं कि मुझे बस तुम्हारा प्यार हील कर सकता है, मुझे बस तुम्हारा प्यार ही बचा सकता है। काफ़ी ऐसी एनर्जी में है जहाँ पे इनको ऐसा लगता है कि आप इनके पीठ पीछे भी कभी भी प्यार को लेके झूठ नहीं बोलोगे। और यही जो चीज़ है ना, यही जो आपका प्यार है, ये इनको कहीं ना कहीं मोटिवेशन दे रहा है आगे आने की। इस समय ये पर्सन पता है क्या सोच रहा है कि आपको ये अपना ऐसा प्यार देना चाहते हैं, आपको ये अपना ऐसा, ऐसी एनर्जीज देना चाहते हैं। यू आर इनफ, देखो यू आर इनफ की एनर्जी, जहाँ आप एक बहुत ही सुंदर गार्डन में दिखाई दे रहे हो और बहुत सुकून से लेटे हुए हो। मतलब अब आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, तू बस इंजॉय कर मेरी रानी, तू बस मज़े कर।
बस मैं हूँ तेरे लिए, तो जा, तेरा जो मन करे वो करे, वो कर, मैं हूँ तेरे पीछे खड़ा या मैं तेरे पीछे खड़ी हूँ, तुझे कोई आँच नहीं आने दूँ। इसी एनर्जी को ना ये पर्सन आपकी लव लाइफ में उतारते हुए दिखाई देंगे। साफ पता चल रहा है कि इस पर्सन ने ठान ली है कि आपको हर खुशी देनी है, आपको शिकायत का मौका ही नहीं देना है, आपको इस कदर चाहना है कि इतना तुम्हें चाहना है ना सोच सकोगी, है ना। ये देखो यहाँ पे ये जो एनर्जी है, यहाँ पे एक छोटा सा यूनिकॉर्न है, मतलब ऐसा लग रहा है कि आपकी विश जो फाइनली ग्रांट हो रही है। आपके पर्सन आपको इतना खुश देख के बहुत खुश है, मतलब उनके लिए तो ये ऐसा हो गया कि ये एक प्रायश्चित हो गया, पश्चाताप हो गया। छोटी-छोटी चीज़ों का ध्यान दे रहे हैं, मतलब ऐसा लग रहा है कि फैमिली आपके साथ ये चाहते हैं। इससे पहले इन्होंने कभी आपको क्लैरिटी नहीं दी होगी, कभी भी ऑफर नहीं दिया होगा। आप ही बहुत इमोशनल होने वाले हो गाइस, ऐसा लग रहा है, ठीक है। बहुत इमोशनल एनर्जी आपकी तरफ आ रही है और जितना ज़्यादा आप खुद को अभी इस समय सेल्फ लव दे रहे हो ना, आपके पर्सन को समझ आ गया है कि आप किस तरीके का प्यार डिज़र्व करते हो। चाहे आपको ये खाने को देंगे या फिर कुछ जो आपको पसंद हो, चाहे रीडिंग का चाहे राइटिंग का, ऐसा लग रहा है नेचर में लेके जाएंगे, रोजेस, गिफ्ट्स, ऐसा लगता है वो एक ऐसी चीज़, ऐसे लवर की एनर्जी में दिखाई दे रहे हैं। ऐसा लवर जो आपने हमेशा से इमेजिन किया, लेकिन इस पर्सन ने आपको कभी दिया नहीं वो चीज़। देखो सोलमेट्स, आप दोनों की बहुत ग्रोथ होने वाली है साथ में। आप दोनों बहुत ही ज़्यादा महसूस करोगे ये चीज़ कि इस सेपरेशन के बाद से ना प्यार बहुत बढ़ गया है। आपको प्यार का देखने का नज़रिया अलग, मतलब जहाँ ये पर्सन और आप चाहते थे कि सब कुछ बहुत परफेक्ट परफेक्ट हो, लेकिन परफेक्ट तो दूर की बात है, सब कुछ बद से बदतर हुआ है, ठीक है। ना उम्मीद जिन चीज़ों की थी वो चीज़ें हुई है, जैसे अनलाइकली का कार्ड आ गया, लेकिन टेक एक्शन। पर इस एक्शन, इस जो पर्सन का एक्शन है ना, वो आपके अंदर भी चेंज ले आएगा, वो आपके प्यार में भी बहुत चेंज ले आएगा। आपको भी लगेगा कि बहुत सख्ती से भी नहीं इस पर्सन के साथ पेश आना चाहिए। ये जो इस बार इस बार आपका प्यार जीत रहे हैं और अपना जो ये रूप दिखाने वाले हैं, तब आपको जेन्युइनली लगेगा कि हम सोलमेट्स हैं। और सोलमेट्स में हर चीज़ परफेक्ट नहीं होती, बस ये है कि एक दूसरे के साथ और एक दूसरे का सच एक्सेप्ट करने की हिम्मत आनी चाहिए। तो आपके अंदर जो ये बार बार डर आ रहा है और जो इस पर्सन का डर है कि अब तो देर हो गई, इतनी गलती होने के बाद ये आपको फेस कैसे करेंगे, और आपका ये है कि ये तो मुझे छोड़ के गए हैं क्योंकि मुझ में कोई कमी है।
बार बार बोलने के बाद वो चीज़ पूरी तरीके से डिसअपियर हो रही है आपके रिश्ते में। ये रिश्ता अगर एक नहीं होगा ना तो कोई भी रिश्ता एक नहीं होगा, मैं आपको सच बता रही हूँ। बहुत ही अबंडेंस, बहुत मैजिक एक्सपीरियंस करने वाले हो। ये एक ऐसा लवर बॉय, एक लवर गर्ल का साइड, एक, एक ऐसा एक एनर्जी में आ रहे हैं, चैनलाइज करके अपने आप को ला रहे हैं, एक ऐसा बैलेंस आ रहा है आपके रिश्ते में कि ऐसा लग रहा है कि इस चीज़ की तो आपने सिर्फ इमेजिनेशन की थी। आपको लग रहा था कि रियल वर्सेस जो फिल्म की लाइफ है वो बहुत अलग होती है, लेकिन आप बहुत डिवाइन काइंड ऑफ कनेक्शन महसूस करने वाले हो, ठीक है। विश फुलफिलमेंट, इनर पीस आपके अंदर मुझे दिखाई दे रहा है। इसी पर्सन ने जिसने आपका रिलेशनशिप बहुत ज़्यादा ख़राब किया था, मेंटल हेल्थ, वही पर्सन आपको एक सुकून देते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं, ठीक है, इस एनर्जी में। तो रीडिंग कैसे लगी बताइएगा ज़रूर, कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक ज़रूर देना। सभी राशियों के लिए था ये। और जो मैं पिंड कमेंट में डाल रही हूँ ना रीडिंग कमेंट सेक्शन में, उसको देख के ज़रूर जाना, आपकी आंखें खुल जाएगी। शुक्रिया, गॉड ब्लेस यू। ये इनके आपके पर्सन की टाइमलेस फीलिंग्स थी, स्पेशली जिस वक्त आप देख रहे हो अभी ये सोच रहे हैं। हरे कृष्णा।